ओके हेलो स्टूडेंट्स, जो टेस्ट दिया था आपने उसका टेस्ट हम डिस्कस करते हैं ज़रा, ठीक है। वन बाय वन मैं आपको सारे क्वेश्चंस, ये मैंने रैंडमली क्या किया एक नाम से जो ही बस डाल दिए इसमें लिंक्स और जो है फटाफट से, तो टेस्ट में स्कोर तो मैंने तो पढ़ा नहीं, वैसे ही बस अपने पास अब करेक्ट आंसर्स हम इसको देखते हैं ज़रा, डिस्कस करते हैं एक के बाद एक। देखो सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन में the solution of salt in water is known as aqueous solution, ठीक है। तो ये बात जो है बिल्कुल सही है, एक्वस सोल्यूशन ही बोलते हैं। एक सॉल्ट को जब आप पानी में मिला देते हो तो जो है उसको आप क्या बोलते हो, एक्वस सोल्यूशन बोलते हो। तो it's true, very true. Next पर आते हैं, the formula of iron third oxide is F E O. तो इसमें आपको पता होना चाहिए आयरन थर्ड ऑक्साइड जो होता है, आयरन थर्ड होता है आपके पास एफ ई थ्री पॉजिटिव और ऑक्साइड होता है ओ टू नेगेटिव। तो उसको क्रॉस करने पर आपका फॉर्मूला बनता है F E two O three. तो एफ ई ओ नहीं होता ये, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये फॉल्स है। नेक्स्ट आए, gold and platinum are corroded in moist air. नहीं, गोल्ड प्लेटिनम बहुत ज़्यादा इनर्ट टाइप के मेटल्स होते हैं, तो they do not get corroded easily, तो जो है ये बात गलत है। Paint protects metal from corrosion, क्यों प्रोटेक्ट करता है? क्योंकि जो है यहाँ पर आप देखो, uh, ये जो है it forms a layer of paint, does not allow air and water to come in contact with the metal, ठीक है। पेंट जो है बेसिकली इंसुलेशन का काम करता है, यानी कि जो कनेक्टिविटी है मेटल की एयर के साथ, मॉइस्चर के साथ, उसको ख़त्म कर देता है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, dash mixed with water is used for white washing, ठीक है। तो इसमें से आपको पता ही है जो है कैल्शियम ऑक्साइड जो है जब आप वाटर के साथ मिक्स करते हैं तो calcium oxide mix with water forms calcium hydroxide, और वो जो है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड फिर वाइट वॉशिंग के लिए यूज़ होता है। तो जो है इसका आंसर आएगा सी ए ओ, फर्स्ट ऑप्शन आएगा। Next, the formula of aluminium sulphate is, okay, aluminium sulphate की जब आप बात करोगे तो एल्यूमिनियम जो है ए एल थ्री पॉजिटिव होता है और सल्फेट जो होता है वो होता है S O four, S O four two negative. तो इसको जब आप क्रॉस करोगे तो यहाँ पर आपके पास आएगा A L two S O four whole thrice, ये फॉर्मूला बनेगा इसके, इसमें आपके पास। तो उस हिसाब से जो है आपके पास जो आंसर बनेगा वो बनेगा आपके पास फोर्थ ऑप्शन इसमें जो है A L two S O four whole thrice. Okay, next पर आते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन में चलो तो नेक्स्ट है, in the reaction H two S plus S O two gives three S plus two H two O, your answer. Oh sorry, अपने ये देखें ज़रा इसके अंदर, तो आ, इसमें अलग अलग ऑप्शंस दिए हुए हैं। आप एक बात को समझो इसके अंदर कि जो है एच टू एस पर अगर अपन फोकस करते हैं, एच टू एस पे फोकस करते हैं तो और एस ओ टू को देखते हैं, तो रिएक्शन के बाद H2S पर लॉस ऑफ हाइड्रोजन हुआ है, लॉस ऑफ हाइड्रोजन हुआ है, तो loss of hydrogen is oxidation. तो यहाँ पर एक चीज़ साफ हो जाती है अपने पास कि यहाँ पर H2S पर जो हुआ है वो हुआ है ऑक्सीडेशन, और ऑब्वियसली SO2 पर जो हुआ है, SO2 की अगर आप बात करोगे तो SO2 पर हुआ है ऑक्सीजन का लॉस हुआ है यहाँ पर, तो इस पर क्या हुआ है रिडक्शन। अब उसके बाद मैंने आपको बताया था कि जिस पर ऑक्सीडेशन होता है, जिस पर ऑक्सीडेशन होता है वो तो होता है, जो है आपके पास रिड्यूसिंग एजेंट, जिस पर ऑक्सीडेशन हुआ वो रिड्यूसिंग एजेंट, ठीक है, और जो जिस पर रिडक्शन होता है वो होता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो इन चीज़ों को दिमाग में रखते हुए अब अपन अगर इसको देखें तो ये कहता है हाइड्रोजन सल्फाइड इज ऑक्सीडाइज्ड, बिल्कुल सही बात है, और सल्फर डाइऑक्साइड इज रिड्यूस्ड, ये, ये भी बिल्कुल सही बात है। तो ये तो सही आ रहा है, बाकी सारे गलत क्यों हैं? आ, गलत में इसमें जो है किस लिए आता है कि हाइड्रोजन एंड सल्फर रिड्यूस्ड ऐसे नहीं नाम दिया जाता, पूरे पूरे कंपाउंड का नाम दिया जाता है, तो ये भी उसी तरीके से गलत है। और नीचे वाला option hydrogen sulphide is reduced, नहीं, हाइड्रोजन सल्फाइड पे तो लॉस ऑफ हाइड्रोजन हुआ है, तो ये तो ऑक्सीडाइज हो रहा है, ठीक है। तो इसमें थर्ड ऑप्शन जो है वो आपके पास करेक्ट आएगा। नेक्स्ट इसमें चलते हैं, एट्थ क्वेश्चन देखते हैं। एट्थ क्वेश्चन में ये क्या कहता है कि an oxidising agent is a substance which, which क्या करता है, एड्स ऑक्सीजन और रिमूव्स हाइड्रोजन। आप एक बात को समझें, एजेंट, एजेंट क्या होता है, जो सामने वाले पर कोई एक्टिविटी करता है, रीज़न होता है, फैक्टर होता है। तो अगर मान लो आप पर ऑक्सीडेशन हो रहा है तो मेरे कारण हो रहा है, मान लो आप में और मेरे में हम दो रिएक्टेंट हैं, आपको मैं मेरा ऑक्सीजन देता हूँ तो मैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हूँ, आप पर ऑक्सीडेशन हुआ मैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हूँ, तो मैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हूँ तो क्यों? क्योंकि मैंने आपको ऑक्सीडाइज कर दिया, आपको ऑक्सीडाइज कर दिया, you are oxidised so I am the oxidising agent. आपको ऑक्सीडाइज कैसे किया? आपको या तो मैं ऑक्सीजन दूंगा या मैं आपका हाइड्रोजन स्नैच कर लूँगा, आपका हाइड्रोजन ले लूँगा। तो इन दो तरीकों से क्या होता है कि मैं जो है आपको ये कह सकता हूँ कि इसमें क्या होगा कि मैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होऊंगा। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट उसको बोलते हैं जो या तो जो है, जैसे यहाँ पर सेकेंड ऑप्शन है एड्स ऑक्सीजन और रिमूव्स हाइड्रोजन, ठीक है, तो सेकेंड ऑप्शन इसके अंदर आएगा। नाइन्थ क्वेश्चन कहता है carbon is dash when it burns in air. तो बड़ी सीधी सी बात है इसके अंदर कि आप एक बात को समझें कि कार्बन को जलाया जाएगा अगर तो क्या बनेगा, C plus O two give C O two. Carbon को जब जलाएंगे तो क्या बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगा, C plus O two gives C O two. तो उसमें क्या हुआ आपके पास, ये कार्बन क्या हुआ, ऑक्सीडाइज हो गया, कार्बन के साथ ऑक्सीजन जुड़ गया, तो जो है, जो है आपके पास, ओके, इसमें क्वेश्चन में एरर है, okay, oxidise reduce displace and oxidise दो जगह पर लिखा हुआ है। हम्म, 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 हम्म।
चलो तो फिर आप इसमें एक काम कर सकते हैं कि जो है आपने जिन्होंने इसको किया है तो वो आप मुझे जो है पिक लेके अगर भेज दें तो हम जो है उसको आपको बोनस मैं आपको उसमें मार्क्स एक अलॉट कर दूंगा, वन मार्क अगर आपने लास्ट ऑप्शन का ऑक्सीडाइज़ किया है, ठीक है, तो उसको देख लेंगे अपने। नेक्स्ट पर आते हैं tenth question. Tenth question, the slaking of lime is a dash reaction. तो देखो लाइम, स्लेकिंग ऑफ लाइम किसको बोलते हैं? जब आप, जब आप क्विक लाइम को, क्विक लाइम को जब आप ऐड करते हो ना वाटर के अंदर, तो क्या होता है, उससे बनता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। ये जो रिएक्शन होती है ना, इसी रिएक्शन को आप जो है स्लेकिंग ऑफ लाइम बोलते हैं। तो स्लेकिंग ऑफ लाइम हमने पढ़ा था, ये एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है, इसमें एनर्जी जो है रिलीज होती है, ठीक है। तो इसका आंसर आएगा एक्सोथर्मिक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, eleventh, the reducing agent in this reaction. देखो रिड्यूसिंग एजेंट उसको बोलते हैं जिस पर ऑक्सीडेशन हो, ठीक है, रिड्यूसिंग एजेंट उसको बोलते हैं जिस पर क्या हो, ऑक्सीडेशन हो। तो यहाँ पर जो है अगर आप ध्यान से देखोगे जो एच टू एस है, ऑक्सीडेशन कहाँ पर हुआ है, एच टू एस पर ऑक्सीडेशन हुआ है। एच टू एस जो आप देख रहे हो इस पर लॉस ऑफ हाइड्रोजन मतलब ऑक्सीडेशन हुआ है, और जिस पर ऑक्सीडेशन होता है वही रिड्यूसिंग एजेंट होता है। तो इसका आंसर क्या आएगा, इसका आंसर आएगा एच टू एस, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ट्वेल्थ क्वेश्चन देखते हैं। The substance oxidise and the oxidising agent in the following reactions are. देखो फिर से आप ऑब्जर्व करो, ये रिएक्शन जो दे रखी है, सब्सटेंस ऑक्सीडाइज कौन सा हुआ है, वो हुआ है कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड ने जिंक ऑक्साइड का ऑक्सीजन ले लिया तो कार्बन मोनोऑक्साइड पर ऑक्सीडेशन हुआ है, मगर जिस पर ऑक्सीडेशन होता है वो रिड्यूसिंग एजेंट होता है। तो इसका मतलब जिंक क्या है, जिंक आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, क्योंकि अपना ऑक्सीजन तो जिंक ने दिया है ना। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की जब आप बात करोगे तो वो जिंक जेड एन ओ आएगा आपके पास। तो इसमें क्या आएगा, आपका थर्ड ऑप्शन आएगा इसके अंदर कि कार्बन मोनोऑक्साइड, देख लेते हैं एक बार दोबारा से कि ये क्या कह रहा है, थर्ड ऑप्शन क्यों आएगा कि कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो तो हुआ है ऑक्सीडाइज्ड, और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है जिस पर रिडक्शन हुआ वो है जेड एन ओ, इस तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं thirteenth question, the displacement of hydrogen from an acid by zinc is. देखो अगर आपको ध्यान हो, मैंने सभी में बताया था जितनी भी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस हैं वो एक्सोथर्मिक होती हैं, इसमें कोई शक नहीं है। तो ये क्या एक्सोथर्मिक होगा, first option. Formation of an anion from an atom is, देखो एक बात सीधी सी है कि कोई एक एटम है, मान लो आपके पास ए एटम है, ये एनायन बनेगा कैसे, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके क्या बनाएगा ये, ए नेगेटिव। अब इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके ए नेगेटिव बनाएगा तो अब आप समझो ये आर आई जी रिग बताया था आपको मैंने, रिग क्या होता है, reduction is gain of electron, reduction is gain of electron. तो इस तरीके से क्या है कि आपके पास जो यहाँ पर जो है ये आप ये कह सकते हैं इसके अंदर कि एनायन कैसे बनता है, by reduction, gain of electron करके बनता है इसके अंदर।
Fifteenth question, the white powder formed when magnesium ribbon burns in air, ये तो क्या सीधा साधा था, magnesium oxide. Sixteenth question, copper metal on heating in air becomes black in colour, बिल्कुल, the black colour is due to the formation of copper second oxide, activity कराई थी आपको, second option. Seventeenth question, the green colour deposition is formed over copper articles when expose to damp air is basic copper carbonate, alkaline copper carbonate. मैंने आपको इसके बारे में बताया था, ये क्या होता है, C U C O three dot C U O H whole twice, ठीक है, ये ग्रीन कलर का होता है। ग्रीन कोटिंग जो आपको कोरोजन में बताई थी कॉपर के ऊपर, वो बेसिक कॉपर कार्बोनेट की होती है। थर्ड ऑप्शन आएगा इसके अंदर। Eighteenth question, the chemical name of rust is, देखो रस्ट होती है, रस्ट की अगर आप बात करते हैं, रस्ट होती है F E two O three dot X H two O, ठीक है, dot X H two O. तो ये हाइड्रेटेड होती है, यानी कि इसमें आयरन थर्ड ऑक्साइड तो है मगर हाइड्रेटेड है, इसमें वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होता है, फिक्स नहीं होता। एक्स का मतलब है फिक्स नहीं है, मतलब कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन हाइड्रेटेड जरूर होता है, ड्राई नहीं होता। Next nineteen question, in the reaction F E two O three plus three C O gives two F E plus three C O two, the reducing agent is. देखो फिर वही बात आती है, रिड्यूसिंग एजेंट वो होता है जिस पर ऑक्सीडेशन हो। तो ऑक्सीडेशन किस पर हुआ आप ध्यान से देखो, तो ऑक्सीडेशन हुआ है कार्बन, कार्बन मोनोऑक्साइड पर। कार्बन मोनोऑक्साइड पर ऑक्सीडेशन हुआ है और उसने ऑक्सीजन ले लिया F E two O three का, तो वो आपका रिड्यूसिंग एजेंट होगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पर आते हैं। नेक्स्ट देखो क्या है, next question twentieth, which of the following statements about the given reaction are correct. ठीक है, गिवन रिएक्शन में क्या क्या स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, तो इसका सही ऑप्शन है आपके पास ये जो है थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट है, first second and fourth. First option सही है इसमें, iron metal is getting oxidised, कोई शक नहीं है, आयरन यहाँ से अब अगर आप देखोगे तो इसने ऑक्सीजन ले लिया। Second, water is getting reduced, कोई शक नहीं है कि वाटर जो है एच टू ओ से एच, एच टू रह गया, यानी लॉस ऑफ ऑक्सीजन हुआ। फोर्थ सही है इसमें, water is acting oxidising agent, जब वाटर पर रिडक्शन हो रहा है, जिस पर रिडक्शन होता है वो क्या होता है, वो होता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो इस तरीके से फर्स्ट सेकंड और फोर्थ आपके पास आएगा, ठीक है। Twenty first, which among the following statements is और आर ट्रू। सबसे पहले ये फोटोकेमिकल डिकम्पोजिशन है। सिल्वर क्लोराइड को जब आपने सनलाइट में जब आप इसको एक्सपोज करते हैं तो आपको पता ही है कि भाई ए जी सी एल को जब एक्सपोज करेंगे सनलाइट में तो बनता है A G plus C L two. तो देखो ग्रे कलर की बात कर रहा है, वो ग्रे कलर तो इस, इस सिल्वर का है। अब ये दो बातें कह सकते हैं, अभी ए जी सी एल टूट कर सी एल टू निकल जाए तो भी ये ग्रे बचेगा, या ये कहते हैं भाई ए जी सी एल टूट कर सीधे सीधे आप कहते हैं कि ये सिल्वर बना रहा है तो भी एक बात है कि ग्रे बनता है। तो इसमें जो है पहली बात, the formation of silver by decomposition of silver chloride, बिल्कुल बात सही है। सब्लिमेशन नहीं होता, ये सब्लिमेशन नहीं होता। सब्लिमेशन में तो सिर्फ फिजिकल स्टेट जो है सॉलिड से सीधे वेपर बने, यानी ए जी सी एल के ए जी सी एल, ए जी सी एल नहीं रहता, वो वेपर स्टेट में टूट जाता है इसके अंदर ए और सी एल में, कम केमिकल रिएक्शन है, सब्लिमेशन एक फिजिकल प्रोसेस है। तीसरा, formation and liberation of chlorine gas by decomposition of silver chloride, बिल्कुल ये बात बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि जब सिल्वर क्लोराइड बनेगा, सिल्वर क्लोराइड डिकम्पोज होगा तो क्लोरीन गैस उड़ जाएगी, फॉर्मेशन होगा और लिबरेशन यानी वो लिबरेट हो जाएगी, तो बचेगा क्या पीछे, बचेगा क्या, जो नीचे सॉलिड बचेगा वो सिल्वर होगा, वो ग्रे कलर का होगा, ठीक है। ऑक्सीडेशन ऑफ सिल्वर क्लोराइड, पूरे कंपाउंड का सिल्वर क्लोराइड में ऑक्सीडेशन भी रिडक्शन भी इसमें जो है दोनों चीज़ें होती हैं, तो इस तरह से हम इसको क्लासीफाई नहीं कर पाएंगे, तो इसीलिए क्या है कि ये, ये कैटेगरी आपके पास नहीं आएगी। तो इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा कि फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन जो है वो इसमें सही है। नेक्स्ट पर आते हैं 22, three beakers labelled as A, B and C each containing 25 ml water were taken. A small amount of, uh, NaOH, anhydrous CuSO4 and NaCl were added to the beakers A, B and C respectively. It was observed that there was an increase in temperature. अब आप देखो इसमें क्या कह रहा है कि सॉल्यूशंस जो है ए और बी में इंक्रीज इन टेम्परेचर, ठीक है, whereas in case of beaker C temperature of the solution falls. तो ऑब्वियसली ए और बी में क्या हुआ, एक्सो, और सी में क्या हुआ, एंडो, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस आपकी कंसंट्रेशन को देखने के लिए होते हैं कि भाई आप चार चार बातें पढ़ते पढ़ते सब कुछ उलझ ना जाओ कहीं, तो आप नहीं उलझते तो मतलब आप बढ़िया हो, आप सही हो, आपको सब आता है। तो अब देखो इसमें क्या हुआ कि जो है यहाँ पर जो है इसका ऑप्शन जो आपके पास बनेगा वो बनेगा फर्स्ट एंड फोर्थ। फर्स्ट में कहता है कि, अ, जो है, अ, in beakers, uh, A and B exothermic process हो रहा है, और फोर्थ में कहता है in beaker C endothermic process हो रहा है, ये इस तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं twenty third, electrolysis of water is a decomposition reaction. The mole ratio of hydrogen to oxygen, ये तो बड़ी सीधी सी बात है, आपको बताया हुआ है भी एच टू ओ होता है तो एच टू ओ जब डिकम्पोज करेगा तो हाइड्रोजन टू ऑक्सीजन का रेशियो टू रेशियो वन होता है, फोर्थ ऑप्शन आएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं twenty fourth, in the double displacement reaction between aqueous potassium iodide and aqueous lead nitrate a yellow precipitate of lead iodide is formed, ये तो हमने पढ़ा हुआ है। While performing the activity if lead nitrate is not available, अगर नहीं होता मान लो लैब में, which of the following can be used. तो देखो डबल डिस्प्लेसमेंट के लिए एक नियम होता है कि दोनों सॉल्ट्स वाटर सॉल्यूबल होने चाहिए। अगर वाटर सॉल्यूबल नहीं होंगे तो उसके आयंस फ्री नहीं होंगे। आप, आप बात को समझो, जैसे आपने लेड नाइट्रेट लिया था तो लेड नाइट्रेट जब पानी में डालते हो तो वो अपने कंपोनेंट आयंस में टूट जाता है, अलग-अलग हो जाते हैं लेड और नाइट्रेट आयंस। और उसी तरह से जैसे दूसरा अपन ने क्या लिया था, पोटेशियम और आयोडाइड आयंस। तभी क्या होता है, तभी ये पार्टनर एक्सचेंज कर पाते हैं। जब आयंस टूट टूट के अलग होते हैं उसके बाद ही ये पार्टनर एक्सचेंज करते हैं, लेड आयोडाइड से और पोटेशियम नाइट्रेट से जुड़ पाता है। अगर ये अपने कंपोनेंट आयंस पे टूटेंगे ही नहीं, यानी इनसॉल्युबल होंगे, सॉल्यूबल होने का मतलब ये होता है कि कोई आयनिक कंपाउंड अपने कंपोनेंट आयंस में पानी में मिलाने पर टूट जाता है। अगर वो इनसॉल्यूबल होगा तो वो अपने कंपोनेंट आयंस में नहीं टूटेगा, तो फिर आयंस फ्री नहीं होंगे रिएक्शन करने के लिए। तो इनसॉल्यूबल, अब यहाँ पर क्या है, ऑब्वियसली जो ऑप्शंस हैं अमोनियम नाइट्रेट और पोटेशियम सल्फेट तो नहीं हो सकता, ठीक है। लेड सल्फेट और लेड एसीटेट में से, क्योंकि इसने लेड सल्फेट के सामने स्पेसिफिकली आपके लिए लिख दिया, अभी ये इनसॉल्यूबल है, तो ये भी जो है ये रिएक्शन नहीं शो करेगा, लेड का एसीटेट शो कर सकता है, ठीक है। तो क्योंकि वो वाटर सॉल्यूबल कुछ नहीं लिखा हुआ, इसका मतलब वाटर सॉल्यूबल है, तो इसका आंसर आएगा ये सेकंड। देखो ये थोड़े से हॉट्स जिसे आप बोलते हैं ना, हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स के क्वेश्चंस हैं। आप एक बात समझिएगा, कोई भी टीचर कितना भी आपको पढ़ा ले, फैक्ट है, ठीक है, लेकिन उसके बाद जो काम आती है मेन चीज़ वो आपकी अपनी पढ़ाई होती है, ये आप हमेशा ध्यान रखना। आप कितनी नॉलेज आप जो है कलेक्ट कर पाते हैं वो बड़ी मेजर जो है ना रिक्वायरमेंट होती है। तो ये चीज़ें जो हैं आप इसको और होन करने के लिए जैसे और पढ़ें, खुद भी पढ़ें चीज़ों को, खुद क्वेश्चन आंसर्स करेंगे तो और समझ आएगा। जितना ही मैं बताऊंगा, मैंने आज टेस्ट में थर्टी क्वेश्चन बता दिए, पढ़ते टाइम अपन ने मान लो और बीस तीस पचास क्वेश्चन कर लिए, लेकिन आप जो है ना जितने ज़्यादा खुद करोगे क्वेश्चंस उतना जो है ना आप इसमें मतलब थॉरो हो जाओगे। एक भी ध्यान रखना आप बात को। नेक्स्ट देखो, which of the following gases can be used for storage of fresh sample of an oil for a long time, ठीक है। तो इसमें जो है एक बात तो साफ है कि जो है हमें पर्पज़ क्या होता है कि ऑयल के ऑयल जैसे हमने जो अपने बात की थी जो पोटैटो चिप्स वाले में, तो नाइट्रोजन काफ़ी इनर्ट होती है इसलिए उसमें रखते हैं। अब कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन तो रिएक्ट कर जाती हैं, ठीक है। दूसरे केस में मतलब पहले केस में ऑक्सीजन गड़बड़ है, ये तो फैक्ट पता ही है ना आपको, तो पहला ऑप्शन नहीं हो सकता। दूसरे में फिर ऑक्सीजन है, नहीं हो सकता। तीसरे में कार्बन डाइऑक्साइड है, नहीं हो सकता। हीलियम एक्चुअली क्या होता है, नोबल गैस होती है। नोबल गैस उसी को बोलते हैं जो बहुत कम रिएक्टिव होती है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन आएगा ट्वेंटी फिफ्थ, ठीक है। देखो एक बात और समझो, टेस्ट के थ्रू आपको कुछ नई बातें और सिखाने की भी कोशिश रहती है, तो इसको आपने अटैम्प्ट किया, उसके बाद आप ये सीख समझें कि आपने सीखा भी, और जो आपने सीखा अपनी गलतियों से सीखने वाला ही कामयाब होता है। तो जो आपने सीखा उसको आपने इंप्रूव भी करना है कि ठीक है अब आइंदा आपको ये बात ध्यान रखनी है, ठीक है। Twenty six, which one of the following processes involve chemical reactions, ठीक है। तो ऑब्वियसली इसमें जो है जैसे storing of oxygen gas under pressure, कोई फिजिकल चेंज है वो, लिक्विफिकेशन ऑफ एयर, अगर आप एयर को अगर आप जो है लिक्विफाई करते हैं तो वो भी आपका क्या है, वो भी इस तरह से जो है कोई फिजिकल प्रोसेस है, वो सिर्फ स्टेट चेंज हो रही है उसके अंदर। Keeping petrol in china dish, तो स्टेट चेंज होगी पेट्रोल लिक्विड से। देखो फिजिकल प्रोसेसेस क्या होते हैं, स्टेट्स चेंज हो जाती हैं, सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस या वाइस वर्सा। लेकिन हीटिंग कॉपर वायर, जब कॉपर वायर को आप हीट करते हैं एयर में तो आपको पता है उससे कॉपर ऑक्साइड बन जाता है, वो एक केमिकल रिएक्शन, तो इसका ऑप्शन फोर्थ ये वाला सही आएगा, ठीक है।
When hydrogen gas is passed over heated black copper oxide, a dash substance, obviously वापस कॉपर बन जाता है। रिएक्शन हमने करी थी रिडक्शन में कि कॉपर ऑक्साइड को जब हाइड्रोजन के साथ हीट करते हैं तो क्या होता है आपके पास वापस जो है कॉपर मिलता है आपको और वाटर मिलता है इसके अंदर। तो जो है यहाँ पर आपके पास ये रेडिश ब्राउन कलर का ये जो है कॉपर बन जाएगा आपके पास। कॉपर का रंग जो है आपको पता ही है, देखा हो आपने, रेडिश ब्राउन ब्राउन कलर का होता है। Twenty eight question, the brown fumes obtained when lead nitrate is heated are, ये तो सीधा सीधा सा क्वेश्चन है, एन ओ टू आएगा आपके पास, एन ओ टू बनता है इसके अंदर। Next question, which of the following does not happen when ferrous sulphate is heated. इसके लिए देखो डज नॉट हैपन, जो नहीं होती, डज नॉट हैपन जो नहीं होती वो क्या होती हैं, ये वाला कि क्रिस्टल का कलर येलो, लाइट ग्रीन से येलो नहीं होता। Ferrous sulphate crystals lose water, बिल्कुल सही बात है। Colour of crystal change from light green to brown, बिल्कुल F E two O three बनता है। पंजेंट स्मेल, पंजेंट का मतलब होता है इरिटेटिंग, गंदी स्मेल, ठीक है, सफोकेटिंग कह सकते हैं। तो बिल्कुल S O two S O three बनती है, बात बिल्कुल सही है। लेकिन ये बात जो है ना लास्ट वाली, ये बिल्कुल गलत है, येलो वाले नहीं होता। तो डज नॉट हैपन पूछा हुआ है आपसे, तो डज नॉट हैपन पूछा हुआ है तो ये काम नहीं होता है इसके अंदर। तो ऑप्शन इसका आपका क्या आएगा, इसका ऑप्शन आपके पास ये फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आएगा। Last of all, when a strip of copper is placed in solution of zinc sulphate, zinc is precipitated. तो देखो बड़ी सीधी सी बात है, ये फॉल्स क्यों है कि आपने क्या किया, जिंक सल्फेट लिया, जिंक सल्फेट यानी ये कहता है जिंक सल्फेट एक्वस लिया और उसके अंदर आपने डाला कॉपर, और आप एक्सपेक्ट करते हो कि जिंक बनेगा और साथ में कॉपर सल्फेट, यानी डिस्प्लेसमेंट होगा। तो क्या है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगा? तो उसका जवाब है भैया ये रिएक्शन तो नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि कॉपर जो है वो रिएक्टिविटी सीरीज में popular scientist can make a zoo in the low humid country, नीचे आता है बेचारा, लेस रिएक्टिव है। कॉपर जो है जिंक को उसकी जगह से नहीं हिला सकता, तो यहाँ पर आपको जिंक अकेला नहीं मिलेगा, ये इसका इसका फॉल्स आएगा। तो आई होप आप इसको ढंग से देखो, फिर भी जो डाउट्स हो आप देखना। एक क्वेश्चन ऐसा आया बीच में थोड़ा सा, वो जो है देखो ये सारे के सारे मेरे को इन क्वेश्चन पेपर्स को बनाने में दो दो तीन तीन घंटे लग जाते हैं, इट्स डिफिकल्ट टास्क। तो लेकिन क्या तो कहीं ना कहीं ह्यूमन एरर थोड़ा बहुत रह जाता है, कोई रेडीमेड मटेरियल्स नहीं है ये। तो जो है आप तो उस उसका अगर आपने कुछ आपको हुआ है तो वो मैं बोनस आपको वन मार्क दे दूंगा। तो आई होप आपको मेरी बात समझ आ रही है, फिर भी नहीं समझ आए तो आप मुझे बोलना, ठीक है। तो इसको ध्यान से देखना आप, ओके, बाय।